Are three months enough to clear your CS exams? तो अब जून 2024 एग्जाम्स को खाली थ्री मंथ्स है, मार्च, अप्रैल और मई। और अब रिजल्ट्स भी आ चुका है, तो ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने दिसंबर में एग्जाम दिया था उनको भी क्लैरिटी आ चुका है कि अगर क्लियर नहीं हुआ है तो वापस जून में एग्जाम देना है। और बाकी के स्टूडेंट्स तो थे ही जिनका पहले से जून में अटैम्प्ट था। तो जो दोनों टाइप ऑफ स्टूडेंट्स हैं जिनका पहले से ही जून में एग्जाम था और ऐसे स्टूडेंट्स जिनका दिसंबर में था बट क्लियर नहीं हुआ उनका, तो अब वो जून में देंगे। दोनों टाइप ऑफ स्टूडेंट्स का एक कॉमन क्वेश्चन है कि थ्री मंथ्स इनफ है कि नहीं, थ्री मंथ्स में हम प्रिपरेशन कंप्लीट करके अपीयर कर सकते हैं कि नहीं जून 2024 के लिए। तो यही क्वेश्चन का आंसर आपको मिलेगा आज ये वीडियो में, और मैं आपको ये भी बताऊंगा कितने मॉड्यूल देने चाहिए, क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। अब ये जो क्वेश्चन है कि थ्री मंथ्स इनफ है कि नहीं cs का प्रिपरेशन करने के लिए, एग्जाम का प्रिपरेशन करने के लिए, ये बहुत ही जनरल क्वेश्चन है। इसमें बहुत सारे टाइप ऑफ स्टूडेंट्स हो सकते हैं। मतलब पहला तो हो सकता है एग्जीक्यूटिव का बच्चा है, दूसरा हो सकता है प्रोफेशनल का है, फिर एक हो सकता है कि आपका ओल्ड सिलेबस है, न्यू सिलेबस है, या फिर कोई ऐसा स्टूडेंट होगा जिसने अभी तक जून में उसकी एग्जाम है बट पढ़ाई स्टार्ट ही नहीं किया है फॉर सम रीजन। कोई स्टूडेंट ऐसा होगा जिसका एक ग्रुप ऑलरेडी हो चुका है, सिर्फ एक ग्रुप बाकी। ऐसे बहुत सारे अलग अलग टाइप ऑफ स्टूडेंट्स हो सकते हैं। तो आज ही वीडियो में जो भी मैं आपको पॉइंट्स और strategy बताऊंगा वो ऐसा होगा जो हर टाइप ऑफ स्टूडेंट यूज़ कर सकता है, क्योंकि मैंने वो बात का ध्यान रखा है कि ऐसी चीज़ें बताओ जो हर टाइप का स्टूडेंट यूज़ कर सकता है, हर टाइप ऑफ स्टूडेंट को बेनिफिट मिल सकता है उससे। तो अब सबसे पहले जो क्वेश्चन है उसका आंसर दे देता हूं मैं कि थ्री मंथ्स में आप प्रिपरेशन कर सकते हो कि नहीं, जून 2024 में आप अपीयर कर सकते हो कि नहीं थ्री मंथ्स के प्रिपरेशन के साथ। उसका आंसर है बिल्कुल 110% आप जून 2024 का एग्जाम क्लियर कर सकते हो अगर आपके पास जो थ्री मंथ्स है उसको आप सही से यूज़ कर सकते हो। आप कितने ग्रुप देना है, कैसे प्रिपेयर करना है, वो मैं बताऊँगा आपको आगे ये वीडियो में। ये कैसे पॉसिबल होगा उसके लिए अभी मैं आपको कुछ स्ट्रेटजीज बताऊंगा, बट strategy प्लानिंग के साथ साथ आपको भी आपका 110% एफर्ट्स डालना पड़ेगा। मैं तो आप, आपको strategy बता दूंगा, बट जो एक्चुअल में काम करना है वो आपको करना है, डेडिकेशन के साथ कंसिस्टेंटली पढ़ाई आपको करना है। तो आपको 110% एफर्ट्स डालना पड़ेगा, तभी जाके ये क्लियर हो पाएगा जो आपका cs का एग्जाम है जून 2024 में। क्योंकि मैं तो अपने एंड से आपको गाइडेंस दे सकता हूँ, आपके साथ प्लान शेयर कर सकता हूँ, strategy शेयर कर सकता हूँ, बट जो मेहनत है वो आपके एंड से जब तक कमिटमेंट नहीं होगा एग्जाम्स को लेकर तब तक वो पॉसिबल नहीं होगा। अब वीडियो में आगे बढ़े उसके पहले आपका cs जर्नी को आसान बनाने के लिए फिजिक्स वाला ने लॉन्च किया है अपना विश्वास दिवस ऑफर, जिसके तहत आपको जो cs सर्वा बैच है CS executive का, उसके लेक्चर्स काफ़ी रीजनेबल प्राइस पे और काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस पे मिलने वाले हैं लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए। अब इसके बहुत सारे यूएसपी है, जैसे सबसे पहला यूएसपी इसका ये है कि इसका जो लेक्चर्स है वो आप लाइव तो देख ही सकते हो, जब प्रोफेसर पढ़ा रहे तब आप देख सकते हो, बट उसके अलावा भी इसका आपको एक्सेस मिलता है ट्वेंटी फोर सेवन, जब चाहे आप इसको देख सकते हो। इसके अलावा भी बहुत सारे यूएसपी है, जैसे इफेक्टिव लर्निंग के लिए आपको स्मार्ट ट्रिक्स बताया जाएगा, इसमें समरी नोट्स भी होगा जिसके हेल्प से आप जल्दी रिवाइज कर पाओगे जो भी आप पढ़ रहे हो वो। उसके अलावा प्रैक्टिस टेस्ट भी होगा अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए, और आपको मेंटरशिप भी मिलेगा, और जो भी टीचिंग होगा वो प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स और केस स्टडीज़ के साथ होगा ताकि आप इजीली समझ सको पूरा कंसेप्ट। और जो सबसे बेस्ट चीज़ जो मुझे लगता है ये बैच का वो ये है कि इसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिकल है, पहले से ही इसका प्राइस डिस्काउंटेड है, प्लस अभी विश्वास दिवस का ऑफर चल रहा है, इसकी वजह से और भी ज़्यादा डिस्काउंट है। तो अगर आप CS Sarva batch June 2024 CS executive का Module 1 लेते हो तो इसका प्राइस है सिर्फ three thousand five hundred rupees only.
सिमिलरली अगर आप Module 2 के लेक्चर्स लेते हो तो प्राइस है 3500, बट अगर आप कॉम्बो लेते हो, जो मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ, तो इसका प्राइस है सिर्फ 6500 रुपीज़। इसमें भी एक गुड न्यूज़ है, अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज़ करते हो जो यहाँ पे है तो आपको एडिशनल 200 रुपीज़ ऑफ मिल जाएगा। सारा डिटेल्स, सारा लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो लिंक पे क्लिक करके कोर्सेज का डिटेल्स चेकआउट करो और रजिस्टर करो। तो अब वापस आता है आज की वीडियो के टॉपिक पे। तो सबसे पहले जो सबसे कॉमन क्वेश्चन है वो ये है कि हमको कितने ग्रुप्स के लिए अपीयर करना चाहिए। अब इसमें भी दो टाइप ऑफ स्टूडेंट्स है। एक ऐसे स्टूडेंट है जिनका एग्जाम पहले जून में ही था, मतलब उन्होंने दिसंबर में नहीं दिया है, पहले से वो जून के लिए प्रिपेयर कर रहे थे, और ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने दिसंबर में दिया था बट उनका क्लियर नहीं हुआ। तो ऐसे स्टूडेंट की बात हम पहले करते हैं जो दिसंबर वाले जो वापस अब रीअपियर कर रहे हैं जून में। तो सपोज आपने प्रोफेशनल का तीनों ग्रुप या फिर एग्जीक्यूटिव का दोनों ग्रुप दिया था और आपका एक भी ग्रुप क्लियर नहीं हुआ है, तो आप बोथ ग्रुप एग्जीक्यूटिव का, प्रोफेशनल का तीनों ग्रुप वापस मेरे हिसाब से आपको देना चाहिए। क्योंकि आप सोच के देखो, अब आपको वापस से पढ़ाई नहीं करनी है, स्क्रैच से पढ़ाई नहीं करनी है, आपको एक डिटेल्ड रिवीजन की जरूरत है। एक डिटेल्ड रिवीजन अगर आप करोगे तो वो आपके लिए सफिशिएंट होगा, combined with marathon lecture, writing practice और जो भी पास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्विंग है वो। तो इसकी वजह से मेरे हिसाब से ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने दोनों ग्रुप के लिए अपीयर किया था, एग्जीक्यूटिव का या प्रोफेशनल का तीनों ग्रुप, उसको वापस से तीनों ग्रुप और दोनों ग्रुप, अगर एग्जीक्यूटिव में हो तो दोनों ग्रुप आपको वापस देना चाहिए। बट अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जिन्होंने खाली एक ग्रुप के लिए अपीयर किया था, मतलब सपोज आप एग्जीक्यूटिव में हो या फिर सपोज प्रोफेशनल में हो, बट आपने कोई भी एक ग्रुप के लिए अपीयर किया था और वो आपका क्लियर नहीं हुआ है, तो ये केस में भी आपको दोनों ग्रुप देना चाहिए। उसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ मेरे हिसाब से क्यों दोनों ग्रुप देना चाहिए। अब जो एक ग्रुप है जो आपका क्लियर नहीं हुआ उसकी तो आप ऑलरेडी पढ़ाई कर चुके हो, राइट, उसमें आपको वापस से एक डिटेल रिवीजन की जरूरत है। बट जो दूसरा ग्रुप है जिसका आपने पढ़ाई नहीं किया उसका पढ़ाई करना पॉसिबल है 3 मंथ्स में, और जो बाकी साइमल्टेनियसली आपको क्या करना है, जो ग्रुप दिया था जिसका एग्जाम क्लियर नहीं हुआ उसका डिटेल रिविजन करना है। तो अगर आप बारह घंटे पढ़ रहे हो तो छः घंटा आपका जो ग्रुप नहीं हुआ है, मतलब दिसंबर में जो आपने दिया था जो नहीं हुआ उसका आपको रिविजन करना है। बाकी के छः घंटे पूरे आपको ध्यान लगा के वो सेकंड ग्रुप का पढ़ना है जो आप पहली बार देने वाले हो जून 2024 में। अब आते हैं ऐसे स्टूडेंट्स जिसका पहली बार जून 2024 में एग्जाम्स है, मतलब उन्होंने पहले कभी एग्जाम नहीं दिया, दिसंबर में नहीं दिया था, जून 2024 में पहली बार एग्जाम दे रहे हैं। अब अगर आपका ऑलरेडी एक ग्रुप का प्रिपरेशन हो चुका है, आज ये वीडियो अपलोड हो रहा है 1 मार्च को अप्रॉक्सीमेटली, तो अगर आपका ऑलरेडी एक ग्रुप का प्रिपरेशन हो गया, सेकंड ग्रुप आपका बाकी है, या फिर अगर आप प्रोफेशनल में हो तो एक ग्रुप हुआ है, दो ग्रुप आपका बाकी है, तो मेरे हिसाब से आप अभी भी दे सकते हो बोथ ग्रुप्स या फिर 3 ग्रुप्स अगर आप प्रोफेशनल में हो तो, तो आपको ऑल द ग्रुप्स के लिए साथ में जाना चाहिए। बट अगर स्टूडेंट कोई ऐसा है जो फॉर सम रीज़न अभी तक पढ़ाई स्टार्ट ही नहीं कर पाया, मतलब बहुत कुछ रीज़न हो सकता है, फैमिली इश्यू हो सकता है, हेल्थ इश्यू हो सकता है, या फिर कोई और रीज़न की वजह से अभी तक उसने पढ़ाई स्टार्ट ही नहीं किया है, मतलब अब वो 1 मार्च को पहली बार बुक खोल रहा है, मॉड्यूल खोल रहा है, लेक्चर्स देख रहा है, तो ऐसे स्टूडेंट को मेरे हिसाब से अपीयर करना चाहिए कोई भी एक ग्रुप के लिए, क्योंकि 3 मंथ्स में दोनों ग्रुप का लेक्चर्स देखना, सेल्फ स्टडी करना, पेपर सॉल्व करना, राइटिंग प्रैक्टिस करना, सब कुछ पॉसिबल नहीं है। तो अगर आपने अभी तक कुछ भी प्रिपरेशन नहीं किया है तो फिर आप एक ग्रुप के लिए अपीयर करो। बट अगर आपका प्रिपरेशन ऑलरेडी हो चुका है, एक पूरे ग्रुप का कंप्लीट हो चुका है, या फिर एक ग्रुप का आपका 80% कंप्लीट हुआ है, सेकंड ग्रुप का बाकी है, तो अभी भी आपके पास एडिक्वेट टाइम है कि आप दोनों ग्रुप के लिए अपीयर कर सकते हो, एग्जीक्यूटिव का और प्रोफेशनल का आप तीनों ग्रुप के लिए अपीयर कर सकते हो। यहाँ पे आपके साथ एक बेस्ट टेक्निक मैं आपको शेयर करता हूँ। आपको क्या करना है, अगर आपको ऐसा है कि मुझे दोनों ग्रुप देना ही है जून में एट एनी कॉस्ट, या फिर प्रोफेशनल का तीनों ग्रुप देना है, तो आप सिंपल लैंग्वेज में क्या कर सकते हो, पहले एक ग्रुप उठाओ, जब तक आपका वो पूरा कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक दूसरे ग्रुप में मत जाना। जब आपका एक ग्रुप कंप्लीट हो जाता है फिर आपको असेस करना है कि कितना टाइम बचा है। सपोज आपका 15 अप्रैल को एक ग्रुप होता है, 20 अप्रैल को होता है, तो तब आपको देखना है कि दूसरे ग्रुप के लिए मेरे पास एडिक्वेट टाइम है कि नहीं। दोनों ग्रुप की पढ़ाई साथ में मत करो, फिर ऐसा होगा कि ग्रुप वन भी खत्म नहीं हुआ, ग्रुप टू भी खत्म नहीं हुआ, आप at the end of the day कोई भी ग्रुप के लिए अपीयर नहीं कर पाओगे। इसके लिए आपको क्या करना है, पहले एक ग्रुप खत्म करो, उसके बाद देखो कितना टाइम बचा है वो टाइम पीरियड पे, और फिर सेकेंड ग्रुप का डिसीजन आपको तब लेना है। अब आते हैं कि, कि ये पॉसिबल कैसे हो पाएगा। मतलब अब आपको आंसर मिल गया कि कितने ग्रुप के लिए अपीयर करना है और पॉसिबल है कि नहीं थ्री मंथ्स में क्लियर करना, बट ये कैसे होगा उसके लिए मैं आपको तीन चीज़ बता रहा हूँ, तीन strategy आपको फॉलो करना है कंसिस्टेंटली। सबसे पहली बात है आपको कंसिस्टेंटली पढ़ाई करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी आपके पास गिन के कुछ 92 93 डेज है, मतलब तीन महीना और 93 डेज अप्रॉक्सीमेटली आपके पास है आज के दिन से। आपको इंश्योर करना है कि एक एक दिन को आप सही से यूज़ कर रहे हो। अब कंसिस्टेंटली पढ़ाई करने का मतलब क्या है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने 10 दिन पढ़ा, 15 दिन पढ़ा, फिर 5 दिन का ब्रेक ले लिया, वेकेशन पे चले गए, ट्रिप पे चले गए, दोस्त का बर्थडे आ गया तो 2-3 दिन आपने उसमें वेस्ट कर दिया, या फिर कोई रिलेटिव का शादी आ गया तो उसमें आपने 5-7 दिन वेस्ट किया। ऐसा नहीं करना है आपको। एक आध दिन का अगर आपने ब्रेक लिया एक्सेप्शनल सिचुएशन में तो वो चलता है, बट आपको कोई भी बड़ा ब्रेक नहीं लेना है, ट्रिप व्रिप पे नहीं जाना है, मतलब अननेसेसरी 4-5 दिन का ब्रेक नहीं लेना है फॉर एनी रीजन। आपको मेक श्योर करना है कि ऑल द 92 93 डेज, जितने भी दिन आपके पास हाथ में है, हर एक दिन को आपको यूटिलाइज करना है टू द 110%। जितना भी आप पढ़ सकते हो उसमें जो भी आपका टाइम टेबल है 10-12 घंटे का, वो आपको इंश्योर करना है डेली बेसिस पे आप उसको फॉलो कर रहे हो, कंसिस्टेंटली पढ़ाई कर रहे हो। सेकेंड चीज़ जो आपको करना है वो ये है कि आपको एक स्ट्रिक्ट टाइम टेबल फॉलो करना पड़ेगा, आपको एक टाइम टेबल बनाना पड़ेगा प्रॉपर, उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा फॉर द 92 93 डेज या फिर 3 महीना जो भी आपके पास टाइम है उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा। क्योंकि अगर आपके पास एक प्रॉपर टाइम टेबल है, फिक्स टाइम टेबल है, तो आपको पता है कि कब उठना है, कितने बजे उठना है, कितने बजे पढ़ाई शुरू करना है, कितने बजे लंच ब्रेक लेना है, कितने सेशंस में आपको पढ़ाई डिवाइड करनी है, ये सारी चीज़ें आपको कब पता चलेगी जब आपका एक प्रॉपर स्टडी टाइम टेबल है। वरना क्या होगा, Instagram ओपन करोगे, 5 मिनट के लिए रील स्क्रॉल करते रहोगे, 1 घंटा निकल जाएगा, पता नहीं चलेगा। इसके लिए ये सारा चीज़ ना हो, उसके लिए आपको इंश्योर करना है कि आपके पास एक प्रॉपर स्टडी टाइम टेबल है। ऑलरेडी मैंने एक स्टडी टाइम टेबल का वीडियो बनाया था, बट ये अपलोड हुआ था 2-3 महीने पहले। बट अगर आप चाहते हो कि लास्ट 3 मंथ्स के लिए स्पेशली मैं एक स्टडी टाइम टेबल बनाऊँ मार्च अप्रैल मई में जो आप फॉलो कर सकते हो, तो मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। अगर आप में से बहुत सारे लोगों का रिक्वेस्ट होगा, रिक्वायरमेंट होगा कि एक स्टडी टाइम टेबल का वीडियो अपलोड होना चाहिए लास्ट 3 मंथ्स के लिए, तो मैं उसके ऊपर एक अलग वीडियो बना दूंगा।
जो थर्ड चीज़ आपको करना है वो ये है कि आपके पास एक स्टडी प्लान होना चाहिए। अब स्टडी प्लान होगा तो आपके पास एक डायरेक्शन होगा। कोई भी डेस्टिनेशन पे पहुंचने के लिए आपके पास डायरेक्शन होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको रास्ता ही नहीं पता कि वो डेस्टिनेशन तक पहुंचेंगे कैसे, तो आप वो पहुंच नहीं पाओगे डेस्टिनेशन पे, या फिर पहुंचोगे भी तो लेट पहुंचोगे, तो आपको वापस अटैम्प्ट नहीं देना है इन सिंपल लैंग्वेज। तो इसके लिए एक स्टडी प्लान आपके पास होना चाहिए। अगर स्टडी प्लान होगा तो आपको पता होगा कि क्या करना है एग्जैक्टली थ्री मंथ्स में, कैसे करना है, कब रिविजन करना है, कब राइटिंग प्रैक्टिस करना है, कब आपको पास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है, कब मैराथन लेक्चर देखना है, ये सब कब पता चलेगा? जब आपके पास एक स्टडी प्लान होगा प्रॉपर, तब आपको पता चल पाएगा। अब स्टडी प्लान भी मैंने अपलोड किया था दो तीन महीने पहले, ये वाला वीडियो आप देख सकते हो मेरा। बट अगर सिमिलरली स्टडी टाइम टेबल की तरह आप चाहते हो कि मैं स्टडी प्लान का वीडियो वापस अपलोड करूँ लास्ट थ्री मंथ्स का, मार्च अप्रैल में, तो मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। अगर आप में से बहुत सारे लोगों को रिक्वायरमेंट होगा तो मैं स्टडी प्लान का वीडियो भी एक अलग वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो ये था आपके क्वेश्चन का आंसर कि थ्री मंथ्स में पॉसिबल है कि नहीं, या फिर एक ग्रुप देना चाहिए, दो ग्रुप देना चाहिए, तीन ग्रुप देना चाहिए। सभी क्वेश्चन का आंसर मैंने दे दिया है। इसके अलावा भी अगर आपका कोई अलग केस है, आपका कोई अलग केस है और आपको समझ में नहीं आ रहा है अपीयर करना चाहिए कि नहीं, एक ग्रुप देना चाहिए, दो ग्रुप देना चाहिए, तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। मैं अपना बेस्ट ट्राई करूंगा कि आपको मैं प्रॉपर रिप्लाई दूं और बताऊं कि आपको ये सिचुएशन में क्या करना चाहिए। अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना और thank you very much for watching.